कई लोगों से करोड़ों की ठगी करने वाला शातिर दीपक कुमार ओझा ranchi पुलिस के हत्थे चढ़ गया। गिरफ्तार दीपक भोजपुर का रहने वाला है। काफी दिनों से फरार दीपक को पुलिस ने राजस्थान के उदयपुर से गिरफ्तार किया है। सुखदेव नगर में के खिलाफ गैर जमानती वारंट भी जारी किया गया है। वहीं ranchi के गोंदा में भी इस पर दो करोड़ तेरह लाख संतावन हजार ढाई सौ रूपए की ठगी का इल्जाम है। सिटी SP राजकुमार मेहता ने आज मीडिया को बताया कि शातिर दीपक पहले रेंटर के तौर पर लोगों के घरों में एंट्री करता था, फिर उन्हें अपने विश्वास में लेता था। इसके बाद अपनी किसी कंपनी के फॉर्म होने की बात बता उनसे पार्टनरशिप करता। 50% फायदे का लोभ दे लोगों को अपने झांसे में ले उनसे पैसा अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करवाता था। अरेस्ट दीपक कुमार ranchi, चतरा, बोकारो जैसे कई जिलों में लोगों द्वारा करोड़ों रुपए अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करवा चुका है। इन्वेस्टमेंट के बाद उन पैसों को अपने अकाउंट में ट्रांसफर करता और फिर वहां से नौ दो ग्यारह हो जाता। ranchi पुलिस कप्तान चंदन सिन्हा के निर्देश कोतवाली डीएसपी प्रकाश सोय के नेतृत्व में स्पेशल टीम बना उसे अरेस्ट किया गया है। पुलिस को दिए अपने बयान में उसने अब तक पाँच करोड़ की ठगी की बात कबूल की है। सुने क्या बोले ranchi के सिटी SP राजकुमार मेहता।
आज ranchi पुलिस सुखदेव नगर थाना अंतर्गत पंडरा ओपी से आज एक कई लोगों को ठगने वाले एक अपराधी को जो है दबोचा गया है। इस ठग का नाम है दीपक कुमार ओझा, जो कि किसी भी व्यक्ति के घर में पहले वो अपना रेंट में रहते हैं, उनका विश्वास जीतते हैं, उनके साथ किसी कंपनी का फॉर्म होने की बात बता करके अपना पार्टनरशिप करते हैं और उन्हें ये बताते हैं कि जिस इस कंपनी में हिस्सेदारी जो होगी वो पचास परसेंट का फ़ायदा आपको देंगे। और इसी के लोभ में आकर के कई लोगों से ranchi, बोकारो, अरवल, चतरा जैसे कई ज़िलों में इनके द्वारा जो है कंपनी बना करके उनके साथ पार्टनरशिप करके कई राशियों को इन कई कई करोड़ राशियों को जो है इन्होंने अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करवाते थे। उसके बाद इस कंपनी का जो पैसा है वह अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करा लेते थे और इसके बाद वो वहाँ से गायब होते थे। अभी सुखदेव नगर पंडरा में दो के दो कांड जो है वो हमारे पास में प्राथमिकी दर्ज है और इसकी अनुसंधान की जा रही है। इसी सुखदेव नगर पंडरा के केस में जमा अजमानती वारंट हम लोग को प्राप्त था, लेकिन यह व्यक्ति दूसरे स्टेट में भाग के राजस्थान में गए थे, जहां उदयपुर से इनको हमारी संयुक्त टीम जो है वरीय पुलिस अधीक्षक ranchi के आदेश के आलोक में कोतवाली डीएसपी प्रकाश शोय के नेतृत्व में जो है हम लोग के द्वारा कल कैच किया गया है और ट्रांजिट रिमांड पर हम लोग लेकर के इन्हें आज माननीय न्यायालय के कोर्ट में हम लोग उपस्थित कर रहे हैं। अभी तक कुल मिलाकर के दो कांडों में कुल मिलाकर के यहाँ पे दो करोड़ और एक तीन करोड़ रुपया राशि जो है दो केस में इनके द्वारा ठगी की गई है। गोंदा में भी इनके विरुद्ध में जो है अभी एक कांड दर्ज है। इसके अलावा गुजरात और राजस्थान से भी कई फ़ोन हम हम लोग के पास आ चुका है कि जहाँ पे इनके द्वारा लाखों और करोड़ों में ठगी की गई है। कुल मिलाकर अभी तक जो इसके स्वीकारोक्ति बयान में अभी तक आया है कि कुल मिलाकर पाँच करोड़ रुपया से अधिक की राशि इनके द्वारा ठगी की गई है। हम लोग विधिवत इसका अनुसंधान कर रहे हैं और सभी जगह के सभी कांडों को हम लोग इसको संकलित करने का कार्य कर रहे हैं और कानूनी रूप से जो विधिक कार्रवाई है वो हम लोग अभी कर रहे हैं।
Kohram live के लिए सीनियर जर्नलिस्ट पवन ठाकुर की रिपोर्ट।